So welcome guys, today the topic is thermal stability. हम लोग एस ब्लॉक में और बाकी सब में thermal stability हम बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं। हर एक इनऑर्गेनिक का बहुत इंपॉर्टेंट है, thermal stability के बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो आज मैं एकदम सिंपल सी ट्रिक शेयर करूँगी जो मेरी टीचर्स ने मेरे को बताई थी, लाइक, जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है ये ट्रिक्स। तो देखिए, जितने भी कहीं आयोनिक हो, कोवेलेंट हो, सबकी ए, एक ही वीडियो है जिसमें मैं सारे thermal stability के क्वेश्चन सबसे हो जाएंगे। पहले वीडियोस देखिए, उसके बाद क्वेश्चन ट्राई करिए, क्योंकि वीडियो छोटी हो इस वजह से मैंने बहुत कम एग्जांपल्स रखे हैं। तो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले thermal stability के बारे में हमें देखना है, कोई भी जो हमें मिलेगा वो आयोनिक है या फिर कोवेलेंट है। सबसे पहले हमें ये देखना है कोवेलेंट कौन से मॉलिक्यूल होते हैं जो नॉन मेटल नॉन मेटल के होते हैं, और, और आयोनिक कौन से होते हैं जो नॉन मेटल और मेटल और नॉन मेटल के बीच का जो बॉन्ड होता है उसको आयोनिक बॉन्ड बोलते हैं, ठीक है, ये तो पता ही है। तो देखिए, सबसे पहले हम thermal stability की बात करते हैं कोवेलेंट मॉलिक्यूल में, ठीक है। तो जो भी कोवेलेंट मॉलिक्यूल होगा, ठीक है, उसमें thermal stability का ऑर्डर के लिए हमें उसकी बॉन्ड एनर्जी और नंबर ऑफ बॉन्ड्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो पहला ऑर्डर, प्रायोरिटी ऑर्डर हम देंगे नंबर ऑफ बॉन्ड्स को, उसके बाद हम वो देंगे बॉन्ड एनर्जी को। फॉर एग्जांपल देखिए, जैसे N two O two F two की बॉन्ड एनर्जी पूछी है, तो हम यहाँ पे देख सकते हैं एन टू के बीच में तीन बॉन्ड होते हैं, इसमें दो होते हैं, इसमें एक होता है। तो हम नंबर ऑफ बॉन्ड में सबसे ज़्यादा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, सबसे ज़्यादा एन टू की thermal stability, उसके बाद ओ टू की, देन एफ टू की, ठीक है। सेम इसमें C H four, N H three, H two, H F, ठीक है, इसमें चार बॉन्ड है, इसमें तीन है, इसमें दो है, इसमें एक है, ठीक है। तो ये कोवेलेंट है, है ना, ये सारे मॉलिक्यूल्स, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे, नंबर ऑफ बॉन्ड को प्रायोरिटी देके उसमें, इसमें सबसे ज़्यादा बॉन्ड, सबसे ज़्यादा thermal stability इसकी, देन इसकी, देन इसकी, देन इसकी, ऐसे हो गया, ठीक है। उसके बाद जैसे ये है H F, H C L, H B R, H I, ठीक है, ये भी कोवेलेंट मॉलिक्यूल है, ठीक है। तो इसमें जैसे ही इसमें हम नंबर ऑफ बॉन्ड तो सब में एक ही है, तो हम बॉन्ड एनर्जी देखेंगे, ठीक है। तो जैसे इसमें एफ जो है इसका लेस साइज है, ठीक है, लेस साइज है, इसका मतलब ओवरलैपिंग बहुत अच्छी है, इसका मतलब बॉन्ड एनर्जी सबसे ज़्यादा इसकी है, और बॉन्ड एनर्जी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है thermal stability. तो सबसे ज़्यादा एच एफ की thermal stability, then H C L, then H B R, then H I, ठीक है। देन ये हो गया हमारे कोवेलेंट मॉलिक्यूल का। उसके बाद हम देखते हैं आयोनिक का, ठीक है। तो आयोनिक के हमारे पास दो केस हैं, जब हमारे पास जो एनायन है हमारे पास या तो मोनोएटॉमिक हो वो या फिर पॉलीएटॉमिक हो उसके लिए, ठीक है। तो मोनोएटॉमिक के लिए होगा तो उसमें thermal stability is directly proportional to lattice energy, और हमें पता है लैटिस एनर्जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है चार्ज बाय साइज के, ठीक है। तो देखिए, आ, आ, पहले ये भी देखते हैं फिर ट्रिक्स बताऊंगी, ठीक है। तो उस और पहला हो गया मोनोएटॉमिक, देन हो गया पॉलीएटॉमिक, ठीक है। तो पॉलीएटॉमिक, तो एक मिनट, जैसे मोनोएटॉमिक का क्या हो गया जिसमें एक ही एटम हो, लाइक एफ एक ही है, C L, B R, I, H, O, N, S, इसमें सिर्फ एक ही एटम है, ठीक है। अब पॉलीएटॉमिक लाइक इसके एग्जाम्पल हो गए जैसे ओ एच, सी ओ थ्री तीन तीन ओ है ओ के एटम है देन एक सी का कार्बन का एटम है, ठीक है? तो पॉलीएटॉमिक ठीक है? जैसे ओ एच हो गया C O three two minus S O four two minus N three minus O two two minus N O two minus N O three minus ठीक है? ये सारे पॉलीएटॉमिक हैं, ठीक है? तो इसके केस में thermal stability is directly proportional to ionic character and हमें पता है जितना ज़्यादा आयोनिक होगा, इसका मतलब कोवेलेंट के इन्वर्सली होगा कोवेलेंट कम होगा। एंड कोवेलेंट हमें पता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है पोलराइजेशन के, ठीक है? तो ionic character inversely proportional to polarization ठीक है? एंड हमने पढ़ा है कि पोलराइजेशन जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है चार्ज के और directly proportional to size of anion and inversely proportional to size of cation ठीक है? तो अब देखिए कोवेलेंट के लिए तो एकदम सिंपल है बॉन्ड एनर्जी और नंबर ऑफ़ बॉन्ड्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है? और मोनोटॉमिक के लिए हम कैसे याद करेंगे, ठीक है? मोनोटॉमिक के एग्जाम्पल्स तो बहुत ईजी हैं, ठीक है? अब देखिए, जैसे मोल, ठीक है? मोल, हमें दो वर्ड याद करने, एक मोल एंड पुलिस, ठीक है? तो मोल से क्या हो गया? एम से मोनोटॉमिक और एल ई से लेटिस एनर्जी, ठीक है? पहली चीज। अब पॉलीएटॉमिक के लिए हम देखेंगे पुलिस, पी से पॉलीएटॉमिक और जो आई सी है, इसमें एल नहीं देखना है, ठीक है? एल से लेटिस मत समझ समझना, आई सी है तो आई सी से आयोनिक कैरेक्टर, ठीक है? तो जैसे मोल है तो मोनोएटॉमिक में लेटिस एनर्जी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और पॉलीएटॉमिक है तो आयोनिक कैरेक्टर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया, ठीक है? तो उसके बाद हम डायरेक्टली इससे भी कर सकते हैं कि कि हमें आयोनिक कैरेक्टर देखना है। आयोनिक कैरेक्टर इनवर्सली प्रोपोर्शनल है पोलराइजेशन के, polarisation inversely size of cation के प्रोपोर्शनल, ठीक है? तो हम देख सकते हैं कि thermal stability is directly proportional to size of cation, ठीक है? अब क्वेश्चंस देखते हैं, जैसे ये है हमारे पास N A two O, K two O, R B two O, S C S two O, ठीक है? तो इसमें हम सबसे पहले देखेंगे ये हमारे पास आयोनिक है, ठीक है? क्योंकि this is O is non metal, N A is metal, ठीक है? तो ये आयोनिक है हमारे पास, तो ये वाला केस हो गया। आयोनिक में मोनो है ये पॉली है, तो हमारे पास जो एनायन है ओ टू माइनस होगा, राइट? तो इसमें क्या होगा कि O two minus is monoatomic, ठीक है? मोनोएटॉमिक में मोल लेटिस एनर्जी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, मतलब चार्ज बाय साइज, ठीक है? तो हम इसमें देखेंगे कि साइज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल हम लगा सकते हैं, साइज सबसे ज्यादा इसका लेटिस एनर्जी, क्योंकि चार्ज बाय साइज के तो चार सौ सब में सेम है इसमें, है ना? तो हम साइज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल, सबसे ज्यादा साइज इसका तो सबसे कम लेटिस एनर्जी इसकी, तो सबसे ज्यादा लेटिस एनर्जी इसकी, लेटिस एनर्जी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है thermal stability, तो thermal stability सबसे ज्यादा इसकी, देन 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 ऐसे, ठीक है? उसके बाद देन ये क्वेश्चन, ठीक है? तो इसमें हमें क्या देखना है कि ये भी हमारे पास आयोनिक है, ठीक है? आयोनिक में भी हमारे पास आ, उसके बाद मोनो है या पॉली, पॉली ये दिख रहा है ओ एच माइनस है, O H minus is ionic में पॉली एटॉमिक का केस है, ठीक है? तो इसके केस में हमें क्या देखना है कि पॉलीएटॉमिक में thermal stability directly proportional होती है आयोनिक कैरेक्टर के। आयोनिक कैरेक्टर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है पोलराइजेशन के। पोलराइजेशन इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है साइज़ ऑफ़ कैटायन के। इसका मतलब thermal stability में हम directly proportional to size of cation देख सकते हैं, ठीक है? तो कैल्शियम का साइज़ बड़ा होता है तो सबसे ज़्यादा thermal stability इसकी then इसकी। तो फ्रेंड्स अगर आपको कुछ समझ नहीं आएगा तो आप कमेंट्स कर सकते हैं और आप वीडियो देखने के बाद क्वेश्चंस की और प्रैक्टिस करिए और देखिए आपसे thermal stability के क्वेश्चन कितने आसानी से होंगे अब। Thank you.